असलाम अलेकुम वरामतुल्लाही वबरकातू और भाई लोग क्या हाल चाल है उम्मीद है सब चंगा होगा हमेशा खुश रही है दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि मैं कोई यूट्यूबर नहीं हूँ जो सिर्फ किसी खास टॉपिक पर ही वीडियो बनाओ या अलग- इसम के वीडियो के लिए अलग-अलग चैनल बनाओं यह मेरा एक ही चैनल है जिसमें वक्त और जरूरत के एतिबार से मैं टाइम निकालकर वीडियो बनाता हूं अलबत्ता अलग-अलग टॉपिक के लिए अलग-अलग प्लेलिस्ट बनी वी है जिससे आपको अपने वीडियो तक महुचने में आसानी हो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया मुझसे जुड़े रहने के लिए जैसा कि मैंने कहा था कि हमें एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं जो बाया फ्लॉक से ज्यादा फाइदेमन और इंट्रेस्टिंग और इंफर्मिटी होगी मुझे पुरा यकीन है कि आप इसको बाया फ्लॉक से ज्यादा पसंद फर्माएंगे इसमें हम वो बाते करेंगे जिससे हम सबको आने वाले वक्त में फाइदा हो हमको भी और हमारी नसलों को भी और हाँ बाया फ्लॉक अभी खतम नहीं हुआ है वक्तन फॉक्तन उसका अपडेट भी हम देते रहेंगे फिलहाल फार्म पर सबकुछ ठीक ठाक चल रहा है हमारी इस नई सीरीज का नाम अभी तक फाइनल नहीं हुआ है आप कमेंट में बता दीजिए कि इसका क्या नाम रखा जाए तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों हमारा ये मुल्क एक बे मिसाल मुल्क है अल्ला ने जहां एक तरफ इसको हर किस्म की खुबसूरती से नावाजा है वही दूसरी तरफ इसको अलगलग छोग अलगलग जुबाने अलगलग कँल्चर और अलगलग सब्था और अलगलग फीचर से भी नावाजाँ है यहां जहां एक तरफ हमारे पास पहाडों का बादशाह हिमालिया है वहीं दूसरी तरफ अरेबियन और इंडियन महासागर है जहां एक तरफ कश्मीर से लेकर अरुनाचल तक बरफिले पहाड है वहीं दूसरी तरफ राजिस्तान का तपतावा रेगिस्तान है मैं अपने मुल्क की खुसुसियात गिनाने बैठूँ तो रात खतम हो जाएगी बात खतम नहीं होगी पर हमारे इस मुल्क की जो सबसे एहम, सबसे यूनिक और सबसे खुबसूरत बात है वो ये है इसका भाई चारावाला मिजास यूनिटी इन डाइवर्सिटी अनेकता में एकता और ये कोई 1947 के बाद वजुद में नहीं आई है बलके इसकी एक खास खुसुसियत कई सौ सालों से है और यही वो ताकत है जिसकी वज़े से हम सबने मिलकर अंग्रेजों को यहां से भागने पर मजबूर कर दिया था और आजादी के बाद एक बार फिर इस यूनीटी को देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है वो कहते हैं ना के मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है वो ही होता है जो मनजूरे खुदा होता है इंसानियत के दुश्मन करना चाह रहे थे कुछ और पर हो गया कुछ और रंग अलग, जुबान अलग, धरम अलग, जाती अलग पर फिर भी नौट से साउट तक, इस्ट से वेस्ट तक सब एक साथ खड़े हैं और सब का मन्शा एक ही है क्या बात है, वेरी गुड दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मेरा खर बॉंबे में है हमारे खर से करीब से करीब जो इस्टेशन पढ़ता है, वो है मुंबई सेंट्रल इद का दूसरा या तिसरा तीन होगा, सुभा के तकरीब अंदर से ग्यारा बजे का वक्त हम कुछ कर्जिन्स को बांदरा जाना था, और उन सब में मैं शायद सबसे छोटा था सभी ने इतक पर नया कुर्था पजामा पहना हुआ था हम बॉंबे सेंट्रल पहुँचे और फास्ट लोकल के प्लेटफॉर्म नमबर तीन पर उतरे वहां का जो इंडिकेटर था उसमें गाड़ी थोड़ी लेट बता रहा था तो सबने ही डिसाइड किया कि रेलवे ट्रैक क्रॉस करके प्लेटफॉर्म नमबर वन से स्लो गाड़ी पकड़ लेते हैं और उससे जाते हैं जो आने वाली थी टाइम बच जा था काफी पहले की बात है इसकूल टाइम की और मैं उस वक्त इतना छोटा था कि अगर ट्रैक पर खड़ा होकर हाथ उपर करूं तो जाकर प्लेटफॉर्म पर लगेगा मुंबई सेंटरल लोकल इस्टेशन का जोग्राफिया कुछ यू है कि प्लेटफॉर्म नंबर वन और टू प्लेटफॉर्म नंबर थ्री और फोड से थोड़ा आगे को निकलाओ है तो जहां platform number 3 खतम होता है वहां तो उतरने के लिए धलान बनी हुई है कि कोई बच्चा भी आराम से उतर सकता है पर उसी के सामने platform number 2 तकरीबन आधा और तकरीबन आधा बाकी है मतलब के सामने direct platform था और बड़ा आदमी तो चलंग लगा कर चड़ सकता था उसके उबर पर मेरे जिसा चोटा बच्चा जो है उसको हाथ पकड़कर उपर खीचना पड़ता दूसरी बात यह है कि platform बिल्कुल सीधा नहीं है थोड़ा curve है वो पूरा station थोड़ा सा curve है मतलब कि local train के driver यानि के motor pen को पूरा station उसी वग नजर आता है जब train बिल्कुल station के करीब पहुंच जाए तीसरी बात यह है कि train का brake हमारी गाड़ी के brake की तरह नहीं होता कि छट से मारा और गाड़ी जगा पे खड़ी हो गई बलके उसका brake हाथ में होता है और उसको बार पर दबाना पड़ता है छोड़ना पड़ता है दबा छोड़ दबा छोड़ दबा छोड़ अरे brake की बात कर रहा हूं यार तब जाके ट्रेन रुपती है चौथी बात सुभा के वग सबर्ब से बॉम्बे की तरफ आने वाली जो लोकल होती है वो एकदम पैक होती है फुल लोड होता है गाड़ी में जिसकी वज़ेसे ब्रेक लगाना और भी मुश्किल होता है खैर तो बजाए ब्रीज इस्तिमाल करने के भाई लोग ने डिसाइड गिया के चलो पट्री ग्रॉस करते हैं सब प्लेटफॉर्म के लास सिरे पर पहुँच गया देखे कोई ट्रेन वगरा नहीं आ रही है और पट्री पार करना शुरू किया अब इस बीच किसी ने कहा होगा के पट्री पार नहीं करते हैं ब्रीज का इस्तिमाल करते हैं हम साथ आठ लोग थें तो बाकी सब तो उल्टे पाउं घुम गए और ब्रीज का रुख कर लिए यहां दुसरी तरफ मैं जो सबसे आगे था मुझे इस मश्वरे का पता ही नहीं चला कि कहानी पीशे बदल गई है और मैं अपनी धुन में पट्री पार करना शुरू कर चुका था और उन लोगों को भी कोई ऐसास नहीं हुआ कि मैं उनके साथ में नहीं हूँ ध्यान तो तब गया जब पूरे प्लेटफॉर्म पर लोगों की चीखने चिलाने की आवाज आना शुरू ही प्लेटफॉर्म नमबर दो के पूरे लोग एक बच्चे को देखकर चिला रहे थे और उसका ध्यान इस तरफ दिलाने की कोशिश कर रहे थे के प्लेटफॉर्म नमबर दो पर ही लोकल ट्रेन आ रही है लोकल के ड्रैवर साब को भी बच्चा नजर आ गया था और वो भी हौन पर हौन दिये जा रहे थे और ब्रेक लगाने की पूरी कोशिश कर रहे थे जैसा के मैंने पहले ही कहा बताया था आपको के स्टेशन क्रॉस होने की वज़े से मैं ड्रैवर को उस वक नजर आया जब ट्रेन आलरेडी प्लेटफॉर्म के करीब पहुँच चुकी थी सब चिला रहे थे पर हम तो भाईया बिलकुल दुनिया माफिया से बेख़बर मगन लाल बने मगन पटरी क्रॉस करते प्लेटफॉर्म नमबर दो की तरफ बढ़ते ही जा रहे थे बिलकुल धियान से नजर नीची की ये पटरी देख देखकर प्लेटफॉर्म नमबर दो की तरफ अपने चोटे चोटे कदमों से बढ़ रहे थे जब बिल्कुल करीब पहुँच गया और नजर उपर उठाई तब ख्याल आया कि कई लोग मेरी जान बचाने के लिए चिला रहे थे और प्लेटफॉर्म के जिस पोशिशन की तरफ मैं जा रहा था वहां कई बंदे मुझको उठाने के लिए बिल्कुल रैडी और तयार खड़े थे कि जैसा ही मेरा हाथ उनकी पहुँच में आये और वो मुझको उपर खींचने मैंने देखा, मैंने लोगों को देखा, राइट की तरफ से आती वी ट्रेन को देखा हाथ उपर बढ़ाया और किसी ने मेरा हाथ पकड़ कर बहुत जोर से खींचा मैं उपर पहुँचा और उसी वक्त मेरे पीछे से ट्रेन क्रोस होने लगी जो काफी आगी जाकर रुकी मुझको बैंच पर बिठाया गया और सब ने घेर लिया जबर्दस भीड इखटा होई जिसमें मैं समझता हूँ कि तकरीबन सभी हिंदू होंगे सारे हिंदू भाई थे और हमारी हिंदू बहने और हिंदू मादाएं जिनके माथे पर बड़े बड़े टीके साफ नज़र आ रहे थे मुझसे ज़ादा वो औरतें टेंशन में दिखाए दे रहे थे क्योंकि मैं तो अभी तक समझी नहीं सका था कि हुआ कि हुआ क्या है मुझको थोड़ा टाइम लगा ये रियलाइज करने में कि मैं जो इतनी देर से ट्रेन की आवाज सुन रहा था वो मेरे लिए थी और जो इतनी देर से जोर जोर से चिलाने की लोगों की आवाजें सुन रहा था वो भी मेरे लिए थी जिस में आद्मियों से जादा औड़तों की आवाज थी मुझको रियलाइज हुआ कि मैं अभी अभी जन्नत जाते जाते रहे गया हूँ जिस आदमी ने मुझे खींचा वो भी कोई मेरा हिंदू भाई होगा जिसका हाथ सबसे पहले मुझे टकराया होगा वरना कई आदमी मुझे को उपर खींचने के लिए बिलकुल तयार थे कि जैसे ही किसी के भी करीब होँ और वो मुझे को खींच ले सेकेंड नहीं मिनिट नहीं बलके सेकेंड के सववे हिस्से में अल्ला ने हमारे हिंदू भाईयों और बेहनों को फरिष्टा बना कर भेज दिया अल्ला जब जिस से चाहते हैं काम ले लेते हैं दोस्तों सरा आपने इस एक मिनट को पीशे कीजिए और दिल से सोचिए कि इस वक्त जब लोगों ने खास तोर पर उन महिलाओं ने एक बच्चे को पट्री पार करते देखा उस पट्री पर जिस पर ट्रेन आ रही थी उन लोगों का उन महिलाओं का क्या हाल हुआ होगा उनके जहन और दिल कैसे बेचैन होंगे सांसें रुक गई होंगी फिकरमंदी अपनी इंतहा को होगी अंदाजा लगाईए कि वो अभी कुछ सेकंड बात जो देखने वाले थे वो कितना भायाना कोने वाला था क्या ये ट्रेन इस बच्चे को कुचल देगी क्या वो इस मनजर को देख पाएंगे क्या वो कभी इस ट्रेजिडी को भुला पाएंगे जरा खुछ सोचिए कि उस वक्त कैसी टेंस्ट सिचुएशन थी और जब उस बच्चे की जान बज गई तो उन सब को कितना रिलैक्स फिल वा होगा और खास सवर पर महीलाओं की जान में जान आई होगी पता नहीं कितनों के तो आंसु निकल गया होगी दोस्तों क्या आपको लगता है कि वो मनजर मैं कभी भूल सकता हूँ कभी नहीं भूल सकता क्या किसी ने बच्चे को बचाने की टाइम सोचा कि यह हिंदू का बच्चा है मुसलमान का नहीं पूरे प्लेटफॉर्म पर जो पब्लीक थी जो मुझको बचाने के लिए आवाज लगा रही थी चींक रही थी चिला रही थी वो किस दर्म की थी वो किस जाती की थी वो किस मजब की थी उसमें 99% मैं समझता हूँ हमारे हिंदू भाई थे पर क्या उन्होंने सोचा कि छोड़ो चोड़ो यार ये तो उस मुसल्मान का बच्चा दिख रहा है गुर्ता पेना है मरता है तो मरने दो किसे ने सोचा? नहीं उन सब को उस वक इनसान होने का एहसास हो रहा था उस वक वो जो अमल कर रहे थे उसी को हम इनसानियत कहते हैं हम कोई भी धर्म जाती के हो अगर हम किसी इनसान को तकलीफ में देखते हैं तो कहीं न कहीं हमारा खून हमको इस बात का एहसास दिलाता है कि हम एक ही हैं, एक ही माबाप की ओलाद है सामने ओले को तकलीफ में देखकर हमको भी दुख होता है जितना ज़्यादा हम में इंसानियत होती है अतना ज़्यादा हम उसकी तकलीफ को दूर करने की कोशिश करते है दर्दे दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को दर्दे दिल के वास्ते पैदा किया इनसां को वरना सिर्फ इबादत के लिए कुछ कम ना थे कर रो भया शेर को थोड़ा सा मोडिफाइट कर दिया हूँ अब यहाँ थोड़ी देर के लिए हम जगा और धरम बदल देते हैं क्या अगर यही सीन पाकिस्तान या बंगला देश के किसी स्टेशन पर होता बच्चा कोई टीका लगाया हुआ किसी हिंदू भाई का होता और प्लेटफॉर्म पर खड़े हुए लोग सारे के सारे मुसल्मान होते तो क्या होता मेरा सवाल मुसल्मानों से है आप बताईए कि आप उस हिंदू धर्म के मासुम बच्चे के लिए क्या करते हैं भले आप पाकिस्तान से हों बंगला देश से हों या इंडिया से हों मेरा सवाल सारे मुसल्मान भाईयों से है कि आपका क्या एक्शन होता कमेंट में जरूर बताईए और साथ ही साथ में अपने नौन मुसलिम से भी पूछना चाहता हूं चाहे वो हिंदू हो, क्रिशन हो, एथिस्ट हो, बुदिस्ट हो, कोई भी हो कि आपका क्या खयाल है कि ऐसे वक्त में आपका मुसल्मान भाईयों का क्या रियक्शन होता वो क्या करता आप भी कमेंड में जरूर बताईए अखिर में फिर आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया और आज इस मौके पर मैं फिर से उन सब लोगों का शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ जो उस वक्त उस बच्चे को बचा रहे थे और हमेशा उनके लिए दूआ भी करता रहता हूँ कि अल्ला उन सब को उनके इस बहतरीन अमल का अपने खजाने से बहतरीन इनाम अता फरमाए दोस्तों यह हमारे मुल्क की सबसे असल खुबसूरती आपको भी कभी भी कहीं भी कोई भी तकलिफ में दिख जाये ना अपना नसीब समझना जो कर सकते हो कर देना क्योंके दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इनसां को वरना सिर्फ अबादत के लिए कुछ कमना थे कर रो बया इस वीडियो को शेयर करके इनसानियत की इस तस्वीर और तसवीर को पहलाने में इन्सानियत की मदद कीजिए क्योंकि हर धरम, हर मज़भ इन्सानियत ही की तालीम देता है वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अस्सलाम अलेकुम और रहमतुल्लाही वबरकातू जहिन झालेकुम और रहमतुल्लाही वबरकातू जहिन की तालेकुम और रहमतुल्लाही वबरकातू जहिन